हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टो निदीज किचन आप सबको परफेक्ट खाना सिखाना मेरा मिशन है मुझे सपोर्ट करनी कली में चनल को सब्स्राइब कीजी साथ ही मेल आइकन को प्रेस कीजी ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके तो फ् आपके पास जैसे भी मुमदाल की मोगर है उसको आप रात को भीगो दे वो देखी फ्रेंड्स में दोनों तरह से मिक्स कर रहे हूं दोनों डाल को हम अच्छे से फेट लेंगे अगर आपको फेटने में कोई दिक्कत हो रही हो तो फ्रेंड्स आप इसमें थोड़ा-थोड आपसा पानी डाली है और इससे आप अच्छै से इसका फाइन पेस्ट बना लिजी बिल्कुल दर जरा पेस्ट आपको नहीं बनाना उसको इसका बना कर रेड़ी नहीं है आपको आट से दस घंट में ते के ली धाल सिया थिल अपर आप अवर नाइट इस दाल को भीगो दी देखोगे बनाएंगी चाषनी बनाने के लिए मिल लए है दो बाउल ह्टीनी और एक बाउल में इसमें डाल दियाँ पानी अब मैं इसमें डाल दूँगी रेड फूट कलर इससे चाशनी का कलर भी हमारा बहुत अच्छे से डार्क हो जाएगा अगर आपके पास गुलाब जामुनकी या फिर किसे भी चीज के चाशनीर रखी हो तो आप ले सकते हैं मेरे पास यह चाशनीर बची हुई थी तो म हम इमर्ती बनाना स्टाट करते हैं इमर्ती बनाने के लिए फ्रेंड्स अगर आपके पास कोई बोटल हो तो आप उससे बना सकते हैं मेरे पास एक केचप वाला बोटल है मैं इससे इमर्ती बना रही हुए देखिए फ्रेंड्स आपको पहले गोल गोल बनाना है उसकी बना सकते हैं यह देखिए सबसे पहले हम गोल ड्राउंड शेप में इमर्ति को डालेगे उसकी बाद इसके उपपर हम गोल गोल डेजाइन बना देंगे तो फ्रेंड्स मार्केट में लोग ऐसे ही डेजाइन बनाते हैं उसके बाद फ्रेंड्स एक बात का पुछ जरू धिया में इमर्ति बना ही आप चाहें तो टेल में बना सकते हैं अब हम इसे पलड देगी मैंने बहुत शोट इस वीडियो को किया है इसलिए जदा मैं नहीं बता पा रहा हूं इसलिए फ्रेंड्स आप हम इसे पलड कर अच्छा से पकने देंगी आप चाहें तो मूंग डाल में भी इमर्ती बना सकते हैं और उसकी थोड़ी कम टेस्टी लगती हलवाई लोग मार्केट में उड़त दाल से ही इमर्ती बनाते हैं वो ही ज़्यादा परफेक्ट लगती ही फ्रेंड्स तो आप उड़क डाल से इमर्ती बना कर ट्राइ कीजिए तो फ्रेंड्स इससे सीखने में थोड़ा टाइम लगता है इस बात का आप ज़रू ध्यान रखें बिल्कुल कुर्कुरी कड़क कड़क हो जाने ते कापिसे तेल में या घी में फ्राइ करें अच्छे से उसकी बाद हम इसे प्लेट में निकाल कर डायरिक्ट हम इसे गर्म गर्म चार्श्नी में डालकर सर्व करेंगे तो फ्रेंड़ा देखिए अगर आपके पास इमर्ती बज जाए तो आप उसका केसी यूच करें तो फ्रेंड्स से तो फ्रेंड्स से सबसे पहले हम क्या करेंगे इमर्थी खराब नहीं होती बिना चाशनी कि आप इसे रख सकते हैं तो आप दो तिन दिन बाद अगर आपको इसे यूज लेना है तो आप एक पैन लेजिए उसमें आप घी कर्म होने के लिए रख दीजिए गी कर्म हो गया है इसमें आप इमर्थी को डबल से फ्राई कीजिए ताकि वो अच्छे से कड़क हो जाए यह देखिए इस तरीके से हम इसे फ्राई करेंगे यह देखिए मैंने 5-6 इमर्थी इसमें डाल दिया और इसमें अच्छे से फ्राई कर रहे हूं यह अच्छे से कड़क हो गई अब हम इसे निकाल कर चाशनी में डालेंगे देखना फ्रेंड्स मैं इसे प्लेट में रख रहे हूं उसकी बाद मैं इसे चाशनी में डाल दूंगी तो इसे आप बाद में बची हूं इमर्ती का भी आप इसे यूज में आप ले सकते हैं तो फ्रेंड्स यह मैंने एक बाउल में उसके बाद हमें से प्लैट मनिकाल लेंगे ये देखिए friends से हमारी इमर्थी बनकर बिल्कुल रेडी हो गई है और बाद में आप इसे कैसे यूच करें वो भी मैंना आपके सम्म बता दिया है तो friends आपको मेरी इमर्दी की recipe किसी लगी मुझे comment करके जरूर बताए मेरे वीडियो पर जूना है मेरे वीडियो को ज़्यादर ज़्यादर लाइक शेर कीजिए मेरे चैनल पर जून नए है मेरे चैनल को ज़्यादर ज़्यादर सब्सक्राइब कीजिए साथी बेर आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी आने वारी नए वीडियो को नोटिफिक्श्ट से आपको मिल सेगे थेंक्स पॉर वचिंग प्रेंड्स बाई बाई